और Hindenburg को छोड़ दीजिए, राहुल गांधी जी तो ये बात दो साल से कह रहे थे, तब तो लोग मजाक उड़ाते थे, ये एक बोलते थे कि हम कोई दुश्मनी बरत रहे हैं, पर आज तो मार्केट ये बात कह रही है।
राहुल जी को जब दो साल से पता था कि अडानी मैनिपुलेशन कर रहे हैं शेयर्स का, तो फिर राहुल गांधी के ही पार्टी के अशोक गहलोत मंच पर उनके साथ क्यों गलबहियां कर रहे थे अडानी साहब के साथ?
देखिए, मुझे लगता है कि इस देश में एक बात हमें समझने की ज़रूरत है, न कांग्रेस पार्टी न राहुल गांधी, व्यक्तिगत तौर से किसी व्यक्ति के हम खिलाफ नहीं। नंबर दो बात, हम कॉरपोरेट्स के खिलाफ भी नहीं, ये बात राहुल जी कई बार कह चुके हैं। अगर कोई कॉरपोरेट कल को आज तक अगर जाकर नोएडा की बजाय एक दफ्तर खोलना चाहे राजस्थान में या छत्तीसगढ़ में या हिमाचल में, किसी का भी स्वागत है। कोई बिजनेस करे, बिजनेस को बढ़ोतरी होनी चाहिए। अगर बिजनेस बढ़ेगा तो ही तो रोजगार पैदा होगा। परंतु अगर आप पूरी सरकार एक एजेंट के तौर पर काम करे, देश के लिए नहीं, एक बिजनेस हाउस के लिए, आप पोर्ट हो, एयरपोर्ट हो, माइंस हो, पावर प्लांट्स हो, अगर आप सरकारी संपत्ति एक के बाद एक के बाद एक व्यक्ति को दें तो भी हम समझ लें।